बसिंजाब सुप्रवाद स्वागत है आज फिर से थोड़ी कमजोरी का दिन है शुरौत तो कमजोर हुए लेकिन वाइदा करोबार की हफते के एक्सपारी का भी दिन है उम्मीद करें कि कुछ शॉट कवरिंग खरीदारी आएगी कहा देख रहे हैं एक्सपारी वाजार के ड दिखेंगे वह मौका शैद आए ना आज आपने देखा गैप डाउन के बाद बापिस बाइग आ गई और आप देखिए फंटमेंटल कितने स्ट्रॉंग हो रहे हैं मैं आपको गैरेंटी से कहता हूं 17-18 तारीक के बाद कुरूट घटेगा जियो पॉलिटिक्स में धील आ तो आएम एक्स्ट्रीम ली पॉजिटिव ओन देखेंगे लेकिन ब्रॉडर मार्कित पहले 17,000 जाएगी फिर देखेंगे तो अभी भी लेने की चेस्टा कीजिए अपना स्टॉप स्पेशिफिक आप कहें तो कल का अपडेट भी देदू अनिल जी प्लीज पहले बताएं एक सो साड़े पिचेतर साड़े चेतर में दिया था एक सो ब्यासी हो गया और लाल पाइट लाइब दोजार पिचानिवे बिग्या जो दोजार पैंटिस चालिस था इकी सो पचाज जाएगा अब आपके लिए तीन बाइ कॉल्स हैं आप कहें तो मैं शुरू करू पताएं इस से बड़ी आपका शयर मिली नहीं सकता एक हजार शतरा टारा में लीजिए मनें फ्यूचर में साट रूपे डिविदेंट है आपको एक हजार का स्टॉप लॉस रखना है एक हजार पिचटर का टारगिट जो कल आपको टारगिट है एक्स डिविदेंट से भाव हो है यू केनाट बड मेक मनी अम्बूजाट 365 स्टॉप लॉस ऑफ 358 टार्गेट ऑफ 380 के लेवल्स है या कैश के बसनी साब फ्यूचर के डिसकाउंट पे चल रहे हैं ओके तो खरीदारी में आपको टिसको खरीदना है टाटा स्टील का एक बार जरा फ्यूचर ले आए मैं ए पूजा सिमेंट 366 के आसपास इसके फ्यूचर चल रहे है 358 का स्टॉप लोस है और 380 का टार्गेट और सेल यह है वो स्टॉच जिसके फ्यूचर से एक बार आपके सामने रगदूं सेल का अंगे है सेल को लेके आई है जड़ा कि तीनों एक बार नोट हो जाए सेल भी 75-50 के आसपास देखाता है मैंने देख लेते हैं 35 के आसपास इसके फ्यूचर से यहां पर खरीदारी करने की राय है 70-50 का स्टॉप और 80 का टार्गेट यह तीन स्टॉच है यहां वर्षिन साप की तरफ से खरीदारी करने के राय है बहुत बहुत धन्यवाद सर यह तीनों बै पर सिंदाव की तरफ से